एक नई सियासी जमार जम्मो कश्मीर के अंदर बहुत जल्द जनम रहेगी शमालो जुनूब में काफी ज्यादा मीटिंग्स हो रही है साबिक काबिनी वज़रा जिनके मश्वरे एक दूसरे से लिए जा रहे हैं और एक दूसरे से मुलाकातों का सिलस्दा पिछले कई रोज से जारी था और वो दिन दूर नहीं के जस दिन जमो कश्मीर में यानि कल अब डीडी सी इंतिकाबाद के नताइब सामने आएंगे तो उसके बाद सब की नजरें एक और ग्रुप पर रहने वाली हैं जिसका एलान जमो कश्मीर के अंदर हो सकता है क्योंकि बताय जा रहा कि कई जो साबिक कैबिनिट मिनिस्टर्स हैं वो भी इन सला मश्वरों में शामिल हो रहा है इस नए ग्रुप का हिस्सा हो सकते हैं जिसका एलान आने वाले कुछ दिनों के अंदर यूनियन टेटरिक के अंदर किया जा सकता है कश्मीर के बड़े लीडर जहां कश्मीर के अंदर वहीं कोटवा से लेकर डोडा बदर्वा और नजोरी के बहुत सारे बाऊसर शक्सियात इसका हिस्सा बन सकते हैं ताव जराय की खबर को आगर सही हम माने और इस खबर को आप जब हम आपके सामने रख रहे हैं तो रात देर गए भी स्रीनेगर के एक बड़े होटल के अंदर तकरीमन बारा लोगों की निशस्ट हुई थी और उन बारा लोगों में तकरीमन साथ से आठ साबिक काबिनी वजीर भी थे जो लगातार इस मशावरत में थे कि नई पार्टी का नाम किस तरीके से रखा जाए और इसके खदुखाल को किस तरीके से सामने रखा जाए और ये भी माना जरा कि आईन को बनाने के हवाले से अबूरी आईन को बनाने के हवाले से भी एक जिमनी कमीटी का तश्कील दिया गया है तो बड़ी खबर नाम चंद दिनों में हम आपके सामने जरूरी रखेंगे लेकिन फिलहाल बड़ी बात ये कि साविक उज़रा इन दिनों आपस में सला मशवरा कर रहे हैं और कल रात देर गए भी स्रीनेगर के एक बड़े होटल के अंदर मीटिंग हुई है इस तरीके की खबर है शुमाल जनूब के बड़े लीडर इस वक्त सर जोड कर बैठ रहे हैं ताकि एक नई पार्टी का कयाम अमल में लाया जा सके इससे पहले भी आपको याद होगा कि इसी साल में 375 से खतम होने के बाद एक पार्टी वजूद में लाई गई जिसका नाम जम्मू किश्मीर अपनी पार्टी है और उस पार्टी के अंदर सबसे ज्यादा तेदाद में जो लोग है वो पिपलिस देमोक्राटिक पार्टी क जिसका चले गए और बाद में वो लगातार अभी रवादवा है और मुक्तलिब लोग जो है वो उसमें जॉइन कर रहे हैं और इस वीच वो चुनावी दंगल का हिस्सा भी बनी है